नमस्कार, मेरा आज का वीडियो है एकोनोमिक ग्रोथ ले, मेरे विचार से भारत की एकोनोमिक ग्रोथ जो है, वो 20-25 परसंट, even 30 परसंट तक भी जा सकती है, उसमें मेरे कुछ सुझाव हैं, इसको आप ध्यान से सुनो और फिर इसको डिसकस करो, ताकि इससे बेटर रिजल स्क्रिक्तन हैं, पहला सुझाव है, वो है, सभी व्यक्ति को काम करना पड़े गा, हर व्यक्ति काम करें, कुछ मी काम करो, काम जरूर करो, दोसरा जो प्रसंट, '' जो भी काम करेAK, उशको पूरे ध्यान और लगन की साथ करें, मत्वब उसकी एटेंशन पूरी होने जीतों, ताकि गल्तियां ना हो या बहुत कम से कम हो तीसरा जो भी वो काम करे उसका पूरान ग्यान हासिल करे उस काम को करने के लिए ताकि किसी को उस काम के करने से नुकसान ना हो और वो काम सही तरीके से परफेक्ट तरीके से पुरा हो मतलब अपने काम में एक्सपर्ट बने है नम परियास करें, मतलब रिसर्च करें, मलकि हफते में एक दिन रिसर्च को रखें, हॉलिडे जो है न, ह-o-l-i-d-a-y, इसको बनाओ, ह-o-l-y-d-a-y, मतलब हॉलिडे पवित्र दिन बनाओ, वो आपका पवित्र दिन होता है, उसमें आप रिसर्च करो और अपने काम को बहतर पूरि कोशिश करो, पूरि रिसर्च करो. नमबर पाद, गौर्ञ्मेंट का भी रोल है, गौर्मेंट को अब जनता का मित्र बनना पड़ेगा, जनता जो है, तो यूंकि देश की उनस्थी चाहती है, अपना मेविकास चाहती है, तो अगर गौर्मेंट और गौर्मेंट का अधिकारी का विवहार जो है जनता के साथ मित्र पूरोख हो, मंदत पूरोख हो, तो गवर्मेंट as a first friend of the people, as a best friend of the people बंच के एकाम करेगी, तो मुझे पूरी उमीद है कि जनता का विकास तेज होगा, देश का विकास तेज होगा, तो भारत सबसे अमीर देश बन जाएगा, यही मेरी कामनावी है, यही मेरी सुझाओ भी है, किर्पिया सोचो, डिसकस करो, अच्छे लगे तो इसे, आगे भेजो ताके सभी लोग देश की उनती में अपना योगतान दे सकें, भारत को विश्व की सबसे उचाईयों पर ले जा सकें, strongest, richest, happiest इंडिया, जै हिन, जै भ झाल झाल